हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? और ये है सुबह का व्यू तो मैं सो के उठ चुकी हूँ। तो नए घर में पूरा दिन मैं, मेरा कैसे बीतता है वो मैं सारा कुछ आपको आज बताने वाली हूँ। और यहाँ पर आप देखिएगा, मुझे हो रखा है जुकाम, आपको आवाज़ चेंज लग रही होगी क्योंकि बहुत तेज़ जुकाम हो गया है। क्यों हुआ है इस वीडियो में आपको पता चलेगा, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें। तो यहाँ पर ये सुबह आ गया था पार्सल, सरप्राइज़ गिफ्ट जो है किसी ने ऑर्डर किया था और पार्सल भी किया था। तो यहाँ पर किसने किया है वो भी मैं लास्ट में बताऊंगी, तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। ये देखिए सुंदर सी घड़ी ऑर्डर की है और पार्सल करके भेजी है। तो यहाँ पर ये बहुत ही सुंदर घड़ी है। तो ये अब लगनी बाकी है क्योंकि अभी जो ड्रिल मशीन है वो नहीं मिल रही है, सब जगह ढूंढ लिया है क्योंकि यहाँ पर न्यू घर सेटिंग में कहीं रख दी है या किसी को दी है, तो ऐसा कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो अभी उसको ढूंढेंगे, उसके बाद ये घड़ी को टांग देंगे। यहाँ पर मैं आ गई हूँ किचन में। तो सबसे पहले मैंने गर्म पानी कर लिया है और गर्म पानी, एक तो गर्म पानी से क्या रहता है, आपको चाय वगैरह बनानी है तो वो भी बड़ी जल्दी बन जाती है। और यहाँ पर मेरा जो इंडक्शन है वो थोड़ा गड़बड़ कर रहा है, तो देखिए ट्रिक मैं कैसे चलाती हूँ। हस्बैंड तो काफ़ी बार मना कर चुके हैं ये मत किया करो, नहीं तो आपके ऊपर ही गर्म पानी या चाय आ जाएगा। लेकिन मैं आदत से मजबूर हूँ, अभी सही नहीं हो पाया है क्योंकि नए घर की भागम भाग में ये सब कुछ काम थोड़े डिले हो गए हैं। और यहाँ पर मैं चाय बना रही हूँ क्योंकि मैंने मैंने सोचा थोड़ा नाश्ता वगैरह बच्चों को दे दूँ, तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था। अभी नया नया है सब, तो कुछ सामान भी आना बाकी है मार्केट से और सब्जी वगैरह भी ज़्यादा कुछ नहीं थी। तो मैंने सोचा क्या करें, तो यहाँ पर मैंने गर्म पानी, जो केटली है गर्म पानी की, उसमें मैंने गर्म पानी कर लिया है। और उसको जो है, उससे क्या है, गर्म पानी अगर आप रहेगा आपके पास और आप डाल देंगे तो चाय झटपट से बन जाती है। तो एक्चुअली मैं पीती भी हूँ, तो इस वजह से ये केटली मैंने रखी है अपने किचन में। और सब्जी वगैरह में आप ये पानी डालिएगा, आपकी सब्जी बहुत ही अच्छे से बन जाएगी। और मुझे जुकाम जो हुआ है उसका एक कारण ये है, मैंने स्वेटर बहुत जल्दी उतार दिए हैं। ये देखिए मैं केवल स्टॉल डाले हूँ और सॉक्स भी मैंने पहनने बंद कर दिए थे, तो इस वजह से मुझे ज़ोरों शोरों से हो गया है जुकाम। और यहाँ पर मेरी अदरक कुट गई है। और फ्रेंड्स ये मेरी चाय लगभग बनने वाली है। और यहाँ पर मैं क्या करूँगी, चाय बन जाएगी तो एक साइड में सैंडविच सेक लूँगी, तो सैंडविच सिक जाएंगे। उसके बाद हम, बेटा गया है कॉलेज तो, और हस्बैंड सो रहे हैं या पूजा कर रहे हैं, अभी देखो आपको, हाँ पूजा कर रहे हैं हस्बैंड। तो यहाँ पर अब मैं सैंडविच बना लूँगी।
तो मैंने सैंडविच कैसे बनाए हैं, बहुत ही न्यू ट्रिक है। देखिए, सूखी सब्ज़ी रखी हुई थी मेरी, लेफ़्ट ओवर सब्ज़ी जो थी तो वो रखी हुई थी। तो मैंने सोचा क्या है कि देखिए दोबारा कोई सब्ज़ी खाता है नहीं, अगर किसी को दो, अरे ये तो कल की है, अरे ये तो कल भी खाई थी, तो मैंने सोचा सैंडविच बना देती हूँ। तो मैंने सैंडविच बना दिए हैं। तो यहाँ पर मैंने घी भी नहीं गरम कर पाया है, क्योंकि नए घर की सेटिंग में भागम भाग इतनी है कि मैं कुछ नहीं अभी अपना सारा कुछ सेट कर पा रही हूँ। और बीच बीच में मेरे दांत में दर्द हो जाता है, कहीं जुकाम हो जाता है, तो उस वजह से मैं सारा कुछ सेटिंग अभी हो रही है। तो मैंने सोचा पैकेट का ही घी ले लेती हूँ और उसी से मैं सैंडविच सेक देती हूँ। तो मैंने यहाँ पर पैकेट का थोड़ा सा घी ले लिया है। तो तो यहाँ पर मैं सैंडविच सेक लूँगी और थोड़ा थोड़ा सा घी लगा करके, क्योंकि घी या बटर में ही सेकते हैं, नहीं तो रिफाइंड या तेल में बच्चे मेरे खाते नहीं हैं। तो मैं अपने लिए अलग से नहीं सेकती हूँ, उसी में से ले लेती हूँ, क्योंकि थोड़े कम लगाती हूँ जिसमें बटर या घी वो ही मैं ले लेती हूँ, बच्चों के मैं थोड़ा सा ज़्यादा लगा देती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए, ये मैं सैंडविच वगैरह बना करके और दे दूँगी बच्चों को और ख़ुद भी ले लूँगी, उसके बाद घर का और काम निपटाऊँगी। तो यहाँ पर ये ये मैंने चिमनी नहीं चलाई थी, मैंने सोचा चिमनी चला देती हूँ क्योंकि जितना भी धुआँ वगैरह रहता है ना तो वो सारा कुछ चिमनी से ऊपर को हो जाता है, चला जाता है मतलब। और यहाँ पर बेटी आ गई है तो मैं उसको सैंडविच और चाय बन गई है मेरी, रेडी हो गई है तो वो ले लेगी। और उसके बाद सैंडविच सेकने के बाद हम लोग भी ले लेंगे, उसके बाद फिर आगे का काम करेंगे। तो यहाँ पर सैंडविच मेरे सिक गए हैं, बेटी आ गई है तो मैंने बोला नाश्ता कर लूँ, और उसके बाद बेटी ने नाश्ता किया है और हम दोनों करेंगे नाश्ता और उसके बाद लगेंगे काम में। तो बेटी अभी सुबह से पढ़ ही रही थी तो मैंने सोचा अब तुम नाश्ता कर लो बेटा, उसके बाद पढ़ना, क्योंकि अब उसकी कोचिंग ख़त्म हो गई है, अभी वो घर पर ही आ गई है। अभी वो बाहर थी, आप लोग वीडियो देखते थे तो अभी वो बाहर थी तो अब घर पर आ गई है, तो बस पढ़ रही थी तो मैंने सोचा कि नाश्ता कर लूँ उसके बाद पढ़ूँ। तो ये पढ़ाई तो ऐसी है, इसमें जितना पढ़ो उतना कम ही होता है, तो इस वजह से। और यहाँ पर हम लोग आ गए हैं, ये देखो नाश्ता भी करने लगे हैं। तो यहाँ पर हम लोग कर लेंगे नाश्ता और उसके बाद घर के और काम करेंगे, क्योंकि मेरी थोड़ी तबीयत डाउन है, इस वजह से आ, मैं नाश्ता कर लेती हूँ, उसके बाद ही नहा रही हूँ और कभी-कभी नहा भी लेती हूँ, उसके बाद नाश्ता करती हूँ। तो ये थोड़ा रूटीन अभी गड़बड़ चल रहा है, तो नाश्ता कर लूँगी, फिर मैं आगे के और काम करूँगी। तो यहाँ पर और जो काम थे वो सारे देखिए हो गए हैं, झाड़ू पोछा सारा कुछ साफ़ सुथरा हो गया है। कुछ बेटी ने कर लिया है, क्योंकि उसको कितना भी मना करूँ फिर भी वो कहती है मम्मी मैं आपकी हेल्प कर देती हूँ। तो क्योंकि पहले मेरा छोटा घर था और अब थोड़े रूम वगैरह और थोड़ा बड़ा एरिया हो गया है, तो वो कहती है कि मैं हेल्प कर देती हूँ। तो यहाँ पर सारा कुछ अभी घर का काम साफ़ सफाई का चल रहा है। और उसके बाद मैं आ गई हूँ किचन में, थोड़े से बर्तन पड़े हुए थे तो वो सारे बर्तन मैं धोऊंगी। और यहाँ पर बर्तन धोने के बाद फिर मैं लग जाऊँगी और काम में। ये देखिए मैंने किचन में छोटा सा गीजर भी लगवा रखा है। किसी दिन मैं अपने किचन का टूर करूँगी तब आपको सारी बातें बताऊँगी कि मैंने क्या फैसिलिटी किचन में करवाई है, और आप लोग भी करवाइएगा, बड़ा ही अच्छा रहता है और उससे क्या है हम लेडीज़ों को बड़ा आराम भी मिलता है। तो यहाँ पर मैं देखिए थोड़ी सर्दी तो है तो इस वजह से मैं थोड़ा सा गीज़र चला लेती हूँ, उससे क्या है एकदम से बर्तन भी साफ धुल जाते हैं और हम लोगों को सर्दी भी नहीं लगती है। तो यहाँ पर क्या है बर्तन धो रहे हैं, धो रही हूँ मैं, और उसके बाद फिर मैं नहाने चली जाऊँगी। तो यहाँ पर बर्तन धो लेंगे, उसके बाद दूध रखा है उबलने को तो दूध भी उबाल देंगे और उसके बाद चले जाएंगे नहाने।
और यहाँ पर मैंने आज मंगाया है गन्ने का रस, तो हस्बैंड वही लेकर आए हैं और इसे ही पीकर मुझे हुआ है भयंकर जुकाम। तो यहाँ पर रस आ गया है, तो बस अब हम फटाफट से रस को छान लेंगे। और इस सीज़न में मैंने पहली बार ये मंगाया है। ये देखिए तो रस आ गया है और अब हम यहाँ पर रस को छान लेंगे। और आज हम रस खीर भी बनाने वाले हैं। तो रस छान के सबसे पहले भोग के लिए निकाल दिया था और उसके बाद हम लोगों ने पिया है। तो रस हम तो देखो दही डाल के पीते हैं, तो हस्बैंड ने नहीं डलवाया है, मैंने यहाँ पर दही डाल के पिया है। यहाँ पर लोटे में कर लेंगे। ये देखिए मुझे दही डाल के बहुत पसंद है और मैंने दो गिलास पी लिया था समथिंग, और इसी वजह से मुझे थोड़ा नुकसान भी कर गया है, हो गया है जुकाम। यहाँ पर दही मिला लेंगे।
और दही मिलाकर ही हमें पसंद है, सादा रस मुझे पसंद नहीं है। यहाँ पर दही मैंने मिला लिया है। जब मेरा दही मिला हुआ देखा हस्बैंड ने तो बोले थोड़ा सा मिला दो, तो मैंने थोड़ा सा मिला दिया है उनके में। यहाँ पर हम दोनों से इंतज़ार ही नहीं हो रहा है, इतना अच्छा लगता है रस और उसी की वजह से मुझे हो गया है जुकाम। सॉरी। यहाँ पर ये देखिए मैंने एक गिलास पी लिया, उसके बाद और ले लिया था। और यहाँ बेटी आई है तो बेटी को भी दही मिलाकर पसंद नहीं है तो उसने भी बिना दही के ही पिया है। उसके बाद मैंने सारा ये दूध गर्म करके रख दिया है, रस को छान के रख दिया है, क्योंकि अभी मैं नहा के आऊँगी तो रस खीर बनाऊँगी। और एक कप में जो है वो बेटे का है तो वो वो कॉलेज गया है तो आ कर के वो भी पी लेगा। यहाँ पर अब मैं आ गई हूँ नहा धोकर, तो मैंने यहाँ पर आज मैं बनाने वाली हूँ बेटी की फरमाइश पर कढ़ी चावल। तो यहाँ पर बेसन ले लिया है मैंने, हींग डाल ली है, नमक डाल लेंगे एंड थोड़ा सा तेल डाल लेंगे, इससे पकौड़ियाँ जो है बहुत ही सॉफ्ट बनती हैं। और नमक भी थोड़ा डाल लेंगे और उसके बाद ये हम मैंने पकौड़ी का बेसन कर लिया है। तो आज उसका कढ़ी चावल खाने का मन था, क्योंकि पीजी में जब वो थी नहीं खा पाती थी वहाँ पर, तो मैंने सोचा चलो बनाते हैं। और बेटा खाता नहीं है तो उसके लिए भी देखो कुछ करेंगे, या फिर उसको उसको पकौड़ी कम पसंद है तो थोड़ा कढ़ी का जो रसा होता है उसमें जो है उसको मिक्स करके कढ़ी चावल हम दे देंगे तो वो खा लेगा। और यहाँ पर मैं पकौड़ियाँ बनाने लगी हूँ और पकौड़ियाँ बना करके उसके बाद मैं कढ़ी भी छौंक दूँगी। और आज जो है कढ़ी चावल का एंजॉय होगा। पकौड़ी बनाने के बाद फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पर रसखीर भी बनने रख देंगे, तो रसखीर भी बन जाएगी एक साइड। तो यहाँ पर पकौड़ियाँ बनने वाली हैं और उसके बाद हम माइक्रोवेव में और यहाँ पर बेटी कुछ कह रही है या बेटा आ गया है तो मैं बच्चों से ही किसी से बात कर रही हूँ। या हो सकता है हस्बैंड हो, कुछ कह रहे हो, इतना मुझे याद नहीं है क्योंकि मैं वॉइस ओवर एक दिन बात कर रही हूँ। तो बेटे को भी रस पसंद है। हाँ बेटा ही कॉलेज से आ गया है, उससे ही मैं बात कर रही थी। बेटा इतनी देर क्यों लगा दी तुमने आने में? तो यहाँ पर वो रस ले गया है तो वो रस पी लेगा, उसको भी बहुत ही पसंद है रस। पकौड़ियाँ देखिए मेरी बन के रेडी हो गई हैं। अब मैं छौंकने लगी हूँ कढ़ी। आप देख पा रहे होंगे मैंने बेसन को घोल लिया है और यहाँ पर चिमनी मैंने नहीं चलाई थी क्योंकि पकौड़ियाँ सेकी थी तो मैं चिमनी चलाना भूल गई हूँ। तो यहाँ पर मैं चिमनी चला दे रही हूँ ताकि जितना भी धुआँ वगैरह है वो सारा बाहर चला जाएगा। और इस तरीके से मेरा बेसन घुल गया है। अब हम क्या करेंगे, अब इसको हम कढ़ाई में डाल देंगे। कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया है, हींग और हल्दी, थोड़ा सा जीरा भी आज मैंने डाल दिया है। वैसे मैं ऊपर से बघारती हूँ। तो लहसुन, प्याज एंड राई, जीरा किसी से भी आप बघार लीजिए, जैस जैसी भी आपके बच्चों को या आपको पसंद हो उस तरीके से आप कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पर कढ़ी में छौंका लगा दिया है तो इसमें आ जाएगा उबाल। तो उबाल आने के बाद इसको हम उबलने देंगे थोड़ा और उसके बाद हम क्या करेंगे, तब तक मैं सामान सारा हटा देती हूँ। और थोड़ा पानी मुझे कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया है। और इस तरीके से बन जाएगी कढ़ी फ्रेंड्स। और आप लोगों को भी खाना है तो आ जाइए जल्दी से। और यहाँ पर मैं क्या करूँगी, चावल एक साइड माइक्रोवेव में रख दूँगी तो थोड़ा इजी हो जाएगा, क्योंकि गैस पे मैं एक साइड रखने वाली हूँ रस खीर, क्योंकि अगर ज़्यादा लेट करेंगे ना तो रस का स्वाद थोड़ा वैसा हो जाएगा और इस इस वजह से रस खीर को जल्दी ही बनाएँगे। और यहाँ पर ये देखिए चावल मैंने रख दिए हैं ओवन में और यहाँ उबाल आ गया है कढ़ी में, तो अब हम इसको छोटी गैस पे कर देंगे और उसके बाद अब मैं लग बना लूँगी। यहाँ पर ये मैंने कर दिया है छोटी गैस पे कढ़ी को। अब ये उबलती रहेगी क्योंकि कढ़ी जितनी ही अच्छी उबलेगी उतना ही टेस्ट अच्छा आएगा। तो मैं यहाँ पर और यहाँ पर ये देखिए रस था तो मैंने रस डाल दिया है। और आप फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, रस को खूब थिराने के बाद जब देखिए कितना भी कुछ हो, रस में मिट्टी होती है तो हम जब पीते हैं ना तो उसको भी आप थिरा के ही पीना है, ऐसा नहीं है कि छाना बस गट गट से पीने लगे तो उसमें होती है मिट्टी एक्चुअली। तो मिट्टी को पूरा बैठ जाने दीजिए तली में, उसके बाद ही आप उसको कढ़ाई में या भगोने में जिसमें भी आप बना रही हो उसमें आप बना लीजिए। तो मैंने यहाँ पर कढ़ी मतलब उस साइड रख दी है और मैंने रस खीर बनने के लिए रख दी है। तो यहाँ पर मेरे पास कोई बड़ा भगोना एक्चुअली है नहीं इस टाइम, उस वाले घर में है, तो अभी मैं वहाँ से यहाँ शिफ्ट थोड़ा नहीं कर पाई हूँ क्योंकि मुझे हो गया है जुकाम, उससे पहले मेरे हो रहा था दांत में दर्द। ये देखिए ये आए हैं चावल, मेरी बहन लेके आई है। उस दिन मैं बनाने वाली थी रस खीर, जिस दिन वो बहन आई थी मेरी बड़ी, लेकिन मैं नहीं बना पाई क्योंकि उस दिन रस नहीं आ पाया था। तो ये दीदी मेरे लिए चावल थोड़े मोटे वाले लाई हैं, बोली कि जब तुम बनाना तब इसी की बना लेना। तो अब की बार मैं ये मतलब रस खीर इसी चावलों की बनाने वाली हूँ। तो बस धुल करके इन्हें डाल देंगे। कहा जाता है थोड़े मोटे चावल हो तो रस खीर थोड़ी टेस्टी बनती है। मेरे पास जो चावल थे वो बोरी वाले थे रेडीमेड, तो उसमें तो देखो लंबा ही चावल आता है। तो यहाँ पर रस खीर थोड़ी देर बाद उबलने के बाद ऊपर उस पर थोड़ा सा क्या बोलते हैं आप लोग, मैं तो मतलब थोड़ी गंदगी सी बोले या क्या बोले, थोड़ा सा झाग टाइप का आ जाता है, तो वो मैं अपनी मतलब अब वो मैं निकाल लेती हूँ। उसके बाद रसखीर आप देखिए बहुत ही वाइट वाइट सी बनती है, वैसी नहीं बनती है, मतलब जैसे कि ब्लैक ब्लैक हो जाती है ना किसी की, वो ये नहीं निकालते हैं, उन्हीं की होती है। तो मैं क्या करती हूँ, मैं इसको निकाल लेती हूँ। और ये देखिए मेरे यहाँ मेरे बड़ों ने बताया है कि इसको निकाला जाता है क्योंकि इसमें कुछ ऐसा होता है जो कि इसको निकाल दो तो आपकी रसखीर बहुत ही सफ़ेद सी बनेगी। तो यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं, थोड़ा सा मैं निकाल दूँगी उसके बाद डालूँगी। और हाँ, यहाँ आ गया है वाईफाई वाला, तो वो तार निकाल रहा है ऊपर जाल छत पे जा कर के, और यहाँ बेटा पकड़ रहा है। तो आज वाईफाई भी लगा था। ये देखिए ये मैंने क्या चावल डालने के बाद, और यहाँ पर मेरे कढ़ी चावल भी रेडी हो गए हैं। तो अब वेट ना करते हुए कढ़ी चावल का एंजॉय करते हैं। और मैंने भोग वगैरह के लिए सब निकाल दिए हैं और मंदिर में भी पहुँच गए हैं। और बेटी को खाना है तो बेटी को मैंने दे दिए हैं, बेटी खा रही है उसको। बहुत दिन बाद उसने ये पकौड़ी वाली कढ़ी एंड चावल खाए हैं। उसकी जो मेड थी पीजी में, तो वो कढ़ी तो बनाती थी लेकिन प्याज की पकौड़ी की बनाती थी, वैसे नहीं बनाती थी, तो वो उसको अच्छी नहीं लगती थी। तो मैंने सोचा आज बनाते हैं उसकी फरमाइश पर। <coughs> सॉरी।
और यहाँ पर कढ़ी चावल के साथ मिर्ची का अचार किस किस को पसंद है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिर्ची का अचार यहाँ देखिए फटफट से बस बातें करते हुए हम माँ बेटी दोनों खा ले रहे हैं, क्योंकि हस्बैंड अभी है नहीं घर पर और बेटा है उसको अभी रस पिया है उसने। और ये है शाम का व्यू, तो उसे भूख लग गई थी तो मैंने उसको दूध दे दिया है और रस खीर भी वो नहीं खाता है, तो आज दोनों चीज़ें उसकी मन की नहीं बनी थी। लेकिन मैंने कहा बेटा थोड़ी बहुत खा लो, अभी शाम को तुम्हारे मन का कुछ बनाते हैं। तो एक्चुअली होता ये है बच्चों में कि ये देखिए बेटी को भी दोबारा से भूख लग गई तो रस खीर बन गई है, भोग के मैंने, भोग के लिए मैंने निकाल दी है। तो बस ये बच्चे जो है रस खीर खा रहे हैं। और यहाँ पर शाम हो गई थी तो चाय भी मैंने बना ली थी, तो मैं पी लेती हूँ चाय। ये देखिए अब मैं करूँगी चाय का एंजॉय। और घड़ी मैंने आपको बताई थी ना, घड़ी अभी टंग नहीं पाई है। और यहाँ पर मैं पी रही हूँ चाय मठरी के साथ। और ये शाम का व्यू है, हस्बैंड अभी नहीं आए हैं, वो अभी क्या बोलते हैं वो साइड पर निकल गए थे, तो वो अभी नहीं आए हैं और मैंने उन्हें भी दे दिए थे। और ये है सा, शाम का व्यू। तो यहाँ आरती कर रही है बेटी। तो यहाँ पर मंदिर बना है हमारे घर के बाहर ही, सब लोगों को पता होगा जो भी मेरे फ्रेंड्स हैं। तो यहाँ पर मंदिर भी बना है, तो यहाँ पर हम लोग कर लेंगे आरती। और यहाँ पर इसी, इस ब्लॉग को हम यहीं एंड करते हैं। Okay bye.